हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग देखने वाले हैं class eighth subject computer term one exam के क्वेश्चन पेपर। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, दिया गया है topology works by connecting each node to a central device. ये कौन सा टोपोलॉजी होता है जिसका सारे जो नोड होते हैं ना वो एक सेंट्रल डिवाइस में अटैच होता है या कनेक्ट होता है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा C, star. Question number two, internet is example of, यानी जो इंटरनेट है वह किस चीज़ का एग्जाम्पल है। जैसे यहाँ पर दिया ऑप्शन लैन, वैन, मैन या नेटवर्क्स। तो राइट आंसर इसका है WAN. WAN is the example of internet. Question third है, each computer system in a network is known as, यानी जितने भी कंप्यूटर सिस्टम होते हैं एक नोड में या एक सिस्टम में जुड़े होते हैं या एक नेटवर्क में जुड़े होते हैं तो उसको क्या कहा जाता है। तो राइट आंसर इसका है डी, इसको टोपोलॉजी कहा जाता है। क्वेश्चन फोर है, every hexadecimal digit can be represented using a set of, जो हर एक हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम होते हैं वो कितने सेट ऑफ डिजिट में रिप्रेजेंट होते हैं। तो राइट आंसर इसका है A, four digit. Question number fifth है, the number used in octal number system, जो नंबर होता है ऑक्टल नंबर सिस्टम में क्या यूज होता है, तो जीरो टू सेवन यूज होता है। Question number six, base of hexadecimal number system is, यानी हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम का क्या बेस होता है, तो राइट आंसर इसका है सी, सिक्सटीन। क्वेश्चन सेवन है, a pictorial representation of data, क्या पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा होता है, तो राइट आंसर इसका है chart. D is the right answer, chart is a pictorial representation of data. Eighth है, scatter chart is also known as charts, जो स्कैटर चार्ट होते हैं उसको और किस चार्ट के नाम से जाना जाता है, तो राइट आंसर इसका है C, X Y chart. Question number nine, chart illustrate comparison among individual items, यानी कौन से चार्ट है जिसमें हर एक जो आइटम्स होते हैं ना इंडिविजुअली वो कंपैरिजन होता है, तो राइट आंसर इसका है bar, A is the right answer. Ten है, M S Access is a database management system, जो एम एस एक्सेस होता है वो किस तरह का डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा A, relational database management system. यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, ये फिफ्टीन नंबर के है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि अगर आप क्लास एट्थ में पढ़ते हो तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन दिया गया, what do you understand by computer network, यानी आप कंप्यूटर नेटवर्क से आप क्या समझते हैं या क्या आप जानते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, what is database, database क्या होता है। थर्ड क्वेश्चन है, what is octal number system, octal number system को डिफाइन करना है। What do you mean by hexadecimal number system, hexadecimal number system को डिफाइन करना है। एंड लास्ट है, define bar chart and radar chart, यानी बार चार्ट क्या होता है और रडार चार्ट क्या होता है, ठीक है, आपको डिफाइन करना है।
नेक्स्ट है थ्री है write T for true and true false question है, जो कि इसमें टेन क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है। आप जैसा कि देख सकते हैं स्क्रीन पर, LAN span across limited geographical area, जो लैन होता है वो का, काफ़ी कम जियोग्राफिकल एरिया में फैला होता है, तो ये क्या है, ट्रू है, ठीक है। A hub is a device that join two computers or network together. हाँ, हब जो होता है एक तरह का एक ऐसा डिवाइस होता है जो ढेर सारे कंप्यूटर्स को एक साथ जोड़ता है, ठीक है, ये भी क्या है, ट्रू है। Base of decimal number system is, जो बेस होता है डेसिमल नंबर सिस्टम को वो टेन होता है, हाँ ये भी ट्रू है। Binary number system is consist of three digits, जो बाइनरी नंबर सिस्टम होता है थ्री डिजिट होता है, नहीं टू डिजिट होता है, जीरो एंड वन होता है, ठीक है, ये फॉल्स है। The number used in octal number system are one to seven, जो ऑक्टल नंबर सिस्टम में यूज होते हैं नंबर वो वन टू सेवन रहते हैं, तो नहीं जीरो टू सेवन रहता है, तो ये क्या है, फॉल्स है, सॉरी ये फॉल्स है, ठीक है। Y axis is a vertical of chart, जो वाई एक्सिस होता है, जैसे कि आप यहाँ बना दिया यहाँ पे, इसको एक्स है वाई है, तो वाई एक्सिस क्या है, वर्टिकल होता है, हाँ this is true. Row in a table represent record, हाँ ये भी ट्रू है। M S Access is a database design by Microsoft, हाँ सही है। और database in M S Access can be created in the three ways, नहीं टू वेज हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। एक होता है डिज़ाइन व्यू और एक होता है, दो तरह के होते हैं, ठीक है, डिज़ाइन डिज़ाइन व्यू और एडिट व्यू, दो तरह के होते हैं। यहाँ पर फोर है convert binary to octal number system, इसको कन्वर्ट करना है। देन आप explain use of three shortcut, this shortcuts, ठीक है, जितने भी शॉर्टकट है, जैसे कंट्रोल प्लस ए पूरे कंटेंट को सेलेक्ट करने के लिए यूज करते हैं, कंट्रोल प्लस यू है अंडरलाइन करने के लिए करते हैं, कंट्रोल प्लस एक्स है कट करने के लिए फाइल को करते हैं, कंट्रोल प्लस जेड है अंडू करने के लिए, कंट्रोल प्लस आई है फॉन्ट को इटैलिक करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। अब इसका यू इसका बोल रहा है फुल फॉर्म लिखना है, ठीक है, write the full form of the following, जैसे यू आर एल का क्या फुल फॉर्म होता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है, एस एम एस का शॉर्ट मैसेज सर्विस होता है, एल टी का लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन होता है, और ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का जी यू का ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है, डी ओ सी का डॉक्यूमेंट होता है। सो आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्प करेगा अगर आप क्लास एट्थ के स्टूडेंट हैं। So thank you so much.